दो घंटे में मुजफ्फरपुर से दिल्ली और डेढ़ घंटे में मुजफ्फरपुर से गुवाहाटी, 40 मिनट में मुजफ्फरपुर से अयोध्या और 30 मिनट में मुजफ्फरपुर से बनारस। muzaffarpur airport का निर्माण जो है जल्दी शुरू होगा और उसके बाद हम जो समय आपको बता रहे थे ये जाने में लगभग समय लगेगा जब मुजफ्फरपुर का एयरपोर्ट चालू हो जाएगा। मुजफ्फरपुर का एयरपोर्ट को लेकर के अब समय तय हो गया है कि कब तक वहां से फ्लाइट जो है उड़ान भरना शुरू कर देंगी और कब से मुजफ्फरपुर वासियों को एयरपोर्ट की सुविधा मिलने लगेगी। इन सब चीजों का ऐलान जो है अब हो चुका है और पूरी खबर क्या है हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। मुजफ्फरपुर में एयरपोर्ट बनना शुरू हो चुका है, उसका काम अब शुरू करवाया जा चुका है। याद कीजिए 2019 का लोकसभा चुनाव का समय, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुजफ्फरपुर के एयरपोर्ट पर अपना रैली करने आए थे और आने के बाद लोगों से ये वादा किए थे कि muzaffarpur airport से हवाई जहाज जो है जल्दी उड़ने लगेगा। जब 2024 का लोकसभा चुनाव हुआ, इस समय विपक्ष ने इस मुद्दे को जोर शोर से उठाया कि आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वादे के बाद भी पांच साल हो गए, उसके बाद भी मुजफ्फरपुर का एयरपोर्ट चालू क्यों नहीं हुआ। और अब जब लोकसभा चुनाव खत्म हो चुकी है, मुजफ्फरपुर के सांसद राजभूषण चौधरी केंद्र में राज्य मंत्री बन चुके हैं, तब एक बार फिर इस बात की चर्चा जोरों पर आ गई है कि muzaffarpur airport का अब क्या होगा। तो इसको लेकर के केंद्रीय राज्य मंत्री राजभूषण चौधरी ने जानकारी दी है और ये भी बता दिया है कि मुजफ्फरपुर का एयरपोर्ट जो है कब से चालू होगा। केंद्रीय मंत्री राजभूषण चौधरी ने इस बात की जानकारी देते हुए ये बताया है कि लगभग 478 एकड़ भूमि का अधिग्रहण किया जा रहा है और फिर जल्दी ही मुजफ्फरपुर से विमान सेवा शुरू की जाएगी। हालांकि एक पेच है, पेच ये है कि मात्र 1350 मीटर का ही रनवे जो है मुजफ्फरपुर के patahi airport पर बनाया जा सकता है और इस कारण से यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े प्लेन जो है आकर के नहीं उतर पाएंगे और उड़ पाएंगे और इस कारण से छोटे-छोटे प्लेन जो है यहाँ पर उतरेंगे और इसलिए दिल्ली, बनारस, अयोध्या, गुवाहाटी जैसे शहरों के लिए यहाँ से विमान चलेंगी, विमानें उड़ेंगी और लोग यहाँ से हवाई यात्रा कर पाएंगे। अब इसमें लगभग 70 अरब से अधिक रुपए खर्च होंगे और उसके बाद केंद्रीय मंत्री बनने के बाद राजभूषण चौधरी जो है विपक्ष के इस द्वारा उठाए गए इस मुद्दे को लेकर के सजग हो गए हैं और जैसे ही केंद्र में मंत्री बने, राज्य मंत्री बने, उन्होंने एक बार अपना प्रयास जारी कर दिया और इस कारण से नागरिक उड्डयन मंत्रालय जो है वो अब जाग चुकी है और मुजफ्फरपुर के एयरपोर्ट के लिए कागजी कार्रवाई शुरू हो चुकी है। राजभूषण चौधरी जब इस बात की जानकारी दे रहे थे तो उन्होंने ये भी बताया कि सब कुछ अगर ठीक रहा तो इस दिवाली से हो सकता है कि मुजफ्फरपुर का एयरपोर्ट चालू हो जाए और फिर लोगों को आसपास के जगहों पर जाने के लिए यहां से हवाई यात्रा करने में कोई परेशानी नहीं होगी। आप समझिए कि अभी मुजफ्फरपुर के लोगों को अगर हवाई यात्रा करनी होती है तो या तो उनको पटना आना पड़ता है या फिर दरभंगा एयरपोर्ट का रुख करना पड़ता है। और दरभंगा एयरपोर्ट का रनवे जो है वो भी छोटा नहीं है, लेकिन एयरफोर्स का रनवे है और इस कारण से इस बात की मांग जो है लगातार चल रही थी कि दरभंगा एयरपोर्ट को अभी विस्तार मिलना चाहिए और इसको लेकर के भी केंद्र में मंथन चल रही है। और खबरें ये आ रही हैं कि मंजूरी भी केंद्र से इस बात को मिल गई है कि दरभंगा का एयरपोर्ट का भी अपना रनवे जो है जल्दी तैयार होगा। बाकी मुजफ्फरपुर से हवाई यात्रा अब जल्दी शुरू होने वाली है और केंद्रीय मंत्री की अगर बात माने तो इस दिवाली से लोग आना जाना शुरू कर सकते हैं। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं और अगर आप मुजफ्फरपुर के हैं तो आप कितने एक्साइटेड हैं वहां के एयरपोर्ट के लिए, अपनी राय हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।